एक जंगल में खूब सारे जानवर हाथी घोड़ा जिरा फेरन खर्गोश बंदर आधी सब में जूलकर रहते थे वे सब खूब मसे से इधर उधर घूमते और निडर होकर एक दूसरे से मिलते थे एक दिन अचानक उने शेर की दार सुधाई दी जंगल में एक शेर आ रहा था वे सब घबरा कर इधर उधर भागने लगे शेर को भी जो जानवर रास्ते में मिलता वो से मार कर खा जाता था सब ही जानवर बहुत डर गए थे उन्होंने मिलकर सोचा कि यदि ये शेर ऐसे ही सब को मारता रहेगा तो हम सब तो बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएंगे तो उधे एक उपाय सुझा वे सब मिलकर डरते डरते शेर के पास गए और कहने लगे महराज यदि आप एक ही दिन में सब को मारतेंगे तो बाद में जब आपको भूख लगेगी तो आप क्या करेंगे कल से हम सब एक एक करके खुदी आपके पास आजाया करेंगे आप यही अपनी कुफा में अराम करना शेर पहले तो सोचने लगा फिर उसे जानवरों की बात अच्छी लगी शेर ने कहाँ ठीक है पर टाइम से आना देड नहीं होनी चाहिए सबी जानवरों ने कहा ठीक है महराज और वे वहाँ से चले गए अब रोज सुबा एक एक जानवर शेर के पास चला जाता था और शेर उससे अपनी भूख मिटा लेता था एक दिन खरगोश की बारी आ गई खरगोश तो बहुत ही चतुर था शेर के पास जाते जाते रास्ते में खरगोश को एक कुवा दिखाई दिया खरगोश उसमें जांकने लगा तो खरगोश को अपनी शकल परचाई के रूप में उस कुवे में दिखाई दी तभी उसे एक तरकीब सुझी उसने सोचा क्यों ना शेर को बुद्धू बनाया जाए अब खरगोश चान बूच कर धीरे धीरे चल कर शेर के पास जाने लगा जब वो शेर के पास पहुँचा तो शेर ने खरगोश को देखते ही गुस्से से तहाड़ तुम इतने छोटे से खरगोश इतनी देर से क्यों आए हो खरगोश ने उससे जूट जूट कहा महराज मैं और मेरे चार खरगोश साथी आपके पास ही आ रहे थे पर रास्ते में एक और शेर मिल गया वो मेरे बाकी सब साथियों को मार कर खा गया मैं बड़ी मुश्किल से जान बचा कर आपके पास आया हूँ शेर को और गुस्सा आ गया उसने खरगोश से कहा चलो मुझे दिखाओ कहा है वो दूसरा शेर मैं अभी उससे सबक सिखाता हूँ खरगोश उससे लेकर कुएं के पास गया और यह लगा महराज इसी कुएं के अंदर है वो दूसरा शेर शेर ने कहा अच्छा और शेर ने जैसे ही कुएं में जाकर देखा तो शेर को अपनी ही शकल परचाई के रूप में दिखाई दी उसने जोर से दहार लगाई यह से भी आवाज की प्रतिधनी हुई मतलब कुएं से भी वैसी आवाज आई शेर को लगा सच मुझ कुएं के अंदर दूसरा शेर है शेर ने फिर दहार लगाई उसे फिर वैसी आवाज आई बस फिर क्या था शेर ने आओ देखा ना ताओ और जोर से कुएं में चलांग लगा दी पर कुएं में तो पानी होता है तो शेर कुएं के पानी में डूब गया और खरगोश की चतुराई से सभी जानवरों की जान बच गई और वे सब जानवर खुशी खुशी निडर होकर जंगल में फिर से में जूल कर रहें लगे इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमें हमेशा समझदारी और चतुराई से अपना काम करना चाहिए प्रभी भी गुसे में कोई फैसला नहीं करना चाहिए